हेलो प्यारे बच्चों, welcome to Padho India. बच्चों, एमसीडी के स्कूल्स में मार्च के महीने में जो पेपर होने वाले हैं उसके लिए एमसीडी के शिक्षा विभाग ने कुछ प्रैक्टिस पेपर्स जारी किए हैं ताकि आप लोग अच्छे से पेपर की तैयारी कर सकें। और इसी क्रम में हम आज अपने इस वीडियो में कक्षा तीन की फाइनल एग्जाम की प्रैक्टिस पेपर नंबर दो करेंगे और सब्जेक्ट है हिंदी का। चलिए शुरू करते हैं। प्रश्न एक देखिए, अनुच्छेद को पढ़ करके प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं। उसी दिन शाम को मैं एक बर को पकड़ने की कोशिश कर रहा था कि उसने काट खाया। बड़ी जोर से दर्द उठा। मुझे दर्द से कराहते देखकर नानी ने सोचा कि सांप ने काट लिया है। मैंने दौड़कर नानी को उंगली दिखाई। और अब हम करते हैं इसके प्रश्नोत्तर। पहला देखिए, इस गद्यांश में मैं शब्द किसके लिए प्रयोग किया गया है? मैं शब्द बच्चे के लिए प्रयोग किया गया है। दूसरा, बच्चा किसको पकड़ने की कोशिश कर रहा था? उत्तर है, बच्चा बर्र को पकड़ने की कोशिश कर रहा था। तीसरा देखिए, बच्चे ने अपनी उंगली किसे दिखाई और क्यों? इसका उत्तर है, बच्चे ने अपनी उंगली नानी को दिखाई क्योंकि उसे बर्र ने काट लिया था। चौथा, नीचे दिए गए शब्दों के विलोम शब्द लिखिए। शाम का विलोम होता है सुबह और बड़ी का विलोम छोटी। प्रश्न पांच देखिए, नीचे दिए गए शब्दों से वाक्य बनाइए। यहाँ पर सांप दिया गया है, इस शब्द से वाक्य बनाएंगे। नानी ने सोचा बच्चे को सांप ने काट लिया है। प्रश्न नंबर दो देखिए, यहाँ पर कविता की कुछ पंक्तियां दी गई हैं। हाँ, यह तो सब खाते हैं, कुंजड़िन झट से बोली और सेर भर लाल मिर्च से भर दी उसकी झोली। मगन हुआ काबुली फली का सौदा सस्ता पाके, लगा चबाने मिर्च बैठकर नदी किनारे जाके। अब हमें इन पंक्तियों पर पूछे गए प्रश्न करने हैं। पहला, कुंजड़िन ने लाल मिर्च के बारे में काबुली वाले से क्या कहा? कुंजड़िन ने कहा कि यह तो सब खाते हैं। रिक्त स्थान भरना है। कुंजड़िन ने लाल मिर्च काबुली वाले की झोली में डाल दी। तीसरा देखिए, काबुली वाले ने मिर्च कौन सी जगह बैठकर खाई? इसका उत्तर है, काबुली वाले ने मिर्च नदी किनारे बैठकर खाई। काव्यांश में प्रयोग किए गए दो संज्ञा शब्दों को छांट कर लिखिए। तो हमें इन पंक्तियों में दो संज्ञा शब्द जो मिले वो हैं कुंजड़िन और मिर्च। आपको इसके अतिरिक्त कोई भी मिलता है वो आप लिख सकते हैं, जो भी आपकी इच्छा हो। प्रश्न तीन देखिए, इस कविता की पंक्तियों को पूरा करना है। बच्चों, ये जो पंक्तियां हैं ये मिर्च का मजा कविता से ली गई हैं। इसको पूरा करते हैं। इतने में आ गया उधर से कोई एक सिपाही, बोला बेवकूफ क्या खा रहे हो, यूं कर रहा तबाही। कहा काबुली ने, मैं हूं आदमी ना ऐसा वैसा, जा तू अपनी राह सिपाही, मैं खाता हूं पैसा।
प्रश्न चार देखिए, जब सांप ने मुझे काटा, कहानी के अनुसार कौन कैसा था? लड़का जो था वो शरारती था, उसमें हमने सही का निशान लगा दिया, और नानी जी थी वो बूढ़ी थी। फिर देखिए प्रश्न पाँच, निम्नलिखित योजक शब्दों का वाक्यों में प्रयोग कीजिए। अब शब्द है धीरे धीरे, इसका हम वाक्य बनाएंगे, कछुआ धीरे धीरे चलता है। काले काले, इसका वाक्य बनाएंगे, आसमान में काले काले बादल छाए हैं। प्रश्न छह की ओर देखिए, मिलान करना है। यहाँ मुहावरे दिए गए हैं और यहाँ पर उनका अर्थ दिया गया है। पहला मुहावरा है आंखें भर आना, इसका मतलब होता है आंसू आना। दूसरा मुहावरा है दांत खट्टे करना। प्यारे बच्चों, यहाँ पर आप एक बात देख लीजिए कि यहाँ पर अर्थ दिया गया था जी ललचाना, जो कि गलत है। दांत खट्टे करना का सही अर्थ होता है मज़ा चखाना, आप इसको करेक्ट ज़रूर कर लें। फिर है जोर दिखाना, इसका मतलब होता है ताकत दिखाना। प्रश्न सात देखिए, यहाँ पर जो शब्द दिए गए हैं इनके दो दो अर्थ होते हैं, आपको इनके अर्थ बताते हुए वाक्यों में प्रयोग भी करना है। जैसे जल, इसका पहला अर्थ होता है जल जाना, आग से जल जाते हैं। और इसका दूसरा एक और अर्थ भी होता है, इसका मतलब होता है पानी, मुझे जल पीना है। हार, एक हार का मतलब होता है गले में पहना जाने वाला हार, राजा ने रानी को सोने का हार दिया। और दूसरा अर्थ होता है पराजय या हार जाना, हम खेल में हार गए। प्रश्न आठ देखिए, काबुली वाले ने लाल मिर्च को क्या समझा? उत्तर लिखेंगे, काबुली वाले ने लाल मिर्च को फली समझा। काबुली वाला समझ बैठा था कि ये कोई मौसमी फल है। दूसरा, आपके क्षेत्र का पिन कोड क्या है? मेरे क्षेत्र का पिन कोड है एक एक शून्य शून्य तीन तीन। बच्चों, आप अपने क्षेत्र का पिन कोड यहाँ पर लिखेंगे। नारियल के खोल के अंदर क्या था? इसका उत्तर है नारियल के खोल के अंदर सांप था। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नौ की ओर। प्रश्न नौ देखिए, यहाँ पर एक चित्र दिया गया है एक त्योहार का, आपको इसमें रंग भरने हैं और फिर इन शब्दों की सहायता से होली विषय पर कुछ पंक्तियां लिखनी है। शब्द हैं होली, हिंदुओं, महीना, खुशी, रंग, गुलाल, गुब्बारे, मिठाई और सफाई। और चलिए हम इन शब्दों से पंक्तियां लिखते हैं। होली हिंदुओं का एक प्रमुख त्योहार है। यह फागुन के महीने में आता है। यह रंगों का त्योहार है। लोग एक दूसरे को खुशी से गुलाल लगाते हैं। बच्चे गुब्बारे मारते हैं। हम इस दिन मिठाई भी खाते हैं और मुझे यह त्यौहार बहुत अच्छा लगता है। बच्चों, यहाँ पर हमारा ये प्रैक्टिस पेपर खत्म होता है। अन्य विषयों के प्रैक्टिस पेपर को करने के लिए आप हमारे चैनल Padho India को सब्सक्राइब ज़रूर करें।